Hi everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं कि अगर आप भी अपनी काली गर्दन से परेशान हैं, अगर आपकी गर्दन भी काली रहती है और आप इस समस्या से परेशान हैं तो इससे छुटकारा कैसे पाया जाए। तो आज मैं कुछ ऐसा घरेलू नुस्खा लेके आया हूं, अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, बहुत से लोगों को देखा गया है कि उनकी बाकी स्किन का कलर तो ठीक रहता है, लेकिन उनकी गर्दन बहुत काली रहती है और इस वजह से आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि आखिर मेरी गर्दन को क्या होगा कि मेरा बाकी कलर तो ठीक है लेकिन मेरी गर्दन बहुत काली हो रही है। तो उसी का आज मैं बहुत एक अच्छा नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप इसे अप्लाई करते हैं तो आप इस समस्या से छुटकारा ज़रूर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को एंड तक देखिएगा, जिससे कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आपको इस नुस्खे को बनाना कैसे है। इसको आपको अपने घर पे अपने हाथों से बनाना है और फिर इसे अपने ऊपर अप्लाई करना है। अगर आप कुछ दिन ऐसा कर लेते हैं तो आपके गर्दन का कालापन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, उसके लिए आप बेसन ले लें और इसमें हल्दी, नींबू का रस, गुलाब जल और ग्लिसरीन डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। एक पेस्ट बना लें, बहुत ज़्यादा पतला ना करें। अब इस पेस्ट को आप ब्रश की मदद से अपनी गर्दन के ऊपर और नीचे की तरफ लगा लें। पूरे में अच्छी तरह से लगा लें कि जहाँ भी आपकी गर्दन का कालापन है कोई हिस्सा छूटे ना, और इसे खूब अच्छे से आगे से पीछे तक लगा लें और इसको कुछ देर लगा रहने दें, करीब 15-20 मिनट इसको लगा रहने दें। जब ये थोड़ा सूख जाए तो आप ठंडे पानी से इसको धो लें। अगर आप हफ्ते में 3-4 दिन ऐसा करते हैं तो आपके गर्दन का कलर बिल्कुल फेयर हो जाएगा और आप इस समस्या से परेशान हैं तो आपको इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन कोशिश करें दोस्तों, इसको बिल्कुल रूटीन में करें। ये नहीं कि आपने एक दिन लगाया फिर छोड़ दिया फिर अगले हफ्ते लगाया। आपको इसको हफ्ते में कम से कम 2 से 3 दिन करना है। अगर आप एक महीना लगातार इसको कर लेते हैं तो आपको फ़र्क खुद नज़र आएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मैं कोई भी वीडियो बनाऊं तो आप तक ज़रूर पहुंचे। Thank you.